अगर आपको ये विडियो अच्छा लगा तो थैंक्स पर जरूर क्लिक करें और अपना प्यार भेजिए करेंस आपको ये पाँ प्यार भेज। आर सतनाम करता पुर्ख निर्भो निर्वेर अकाल मुर्त अजूनी सेभं गुर्परसाद जप गुर्परसाद जप आद सच जुगाद सच आद सच जुगाद सच है भी सच नानक हो सी भी सच नानक हो सी भी सच आद सच आद सच जप एग लुगाद सच जुगाद सच जैंड़ नानक हो सच भी सच जब जो बख़ खंड़ल टुगाद सच झाध कर दोचे कर दो तकते हैं झाल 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 छे साल से मुगल सल्टनत इस सूर में बंदा सिंग बहादुर का कुछ ना बिगार सके है। इसने दुनिया की सब से थाकतवर सल्टनत की नाक के नीचे अपने गुरू के सपनों का पंजाब बसाया। जालिमों का नाश कर जुल्मों से मुक्त पहला खालसा राज इस्तापित किया लाहौर से फिर निकला मानवता के इतिहास का सबसे करूर जलूस बंदा सिंग को जलील करने के लिए उसे शाही पोशाक पहनाई गई और उसके तीन साल के मासूम बेटे को गैदी बना साथ सो चालिस सिंगों के साथ दिल्ली ले जाया गया कर्मन ते कभ हो नटरों पर शिवा बर्मोय है शुब कर्मन ते कभ हो नटरों नटरों अर्सों जब जाये लरों निश्चे कर अपनी जीत करों पर शिवा बर्मोय है शुब कर्मन ते कभ हो नटरों नटरों अर्सों जब जाये लरों निश्चे कर अपनी जीत करों इसी बुलंद हांसली की शान में हमारे महान देश का राष्टगान लिखने वाले महाकवी रविंद नाट तैगोर ने एक कविता लिखी बंदी बीर आखिर बंदा बाहदूर मुगल देर हातों बंदी आखिर बंदा मुगल फौद के हाथ आगया शेहर की तरहे उसको पिंजरे में डाल दिल्ली लागया देह शिवा बर्मोय है शुब कर्मन ते कभ हो नटरों नटरों अर्सों जब जाये लरों निश्चे कर अपनी जीत करों बोले इसो नहां सास्रिया का शेहनशाह हिंदोस्तान ज्यादातर सिंगों को हमने पंजाब में ठिकाने लगा दिया है और बचे-कुचों की अकल ठिकाने लगाने यहा दिल्ली ले आए हैं जो हमारा मजब कबोल करे उसे रिहा करो और जो ना करे उसे फारण अलविदा करो आखरी बार पूछ रहा हूं अगर कोई हमारा मजब कबोल करता है उसको बख्ष दिया जाएगा उसे पाहियो लाओ एक को उजलात पहले मैं उजलात पहले मुझे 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 दे उसको पकड़ो हर कैदी सिंग सबसे पहले शहीद होने के लिए उतावला था रोज जरते सूरज के साथ सौ सिंग कत्ल कर दिये जाते हैं साथ दिनों में साथ सौ सिंग शहीदी पा गए साथ सो सिखों को उनके साथियों के सामने ही कतल के लिए ले जाया गया जनाब फिर भी उनका फैसला नहीं बतला हर कतल के बाद हमारी उमिदें घटी गई और उनके इरादे मजबूत होते गए तीन महीने कैद में सढने के बाद भी ना तो कोई सिंग और ना ही बंदा अपना मजब छोड़ने को तयार है सरकलम कर दो जब आब की योद निदान पने अत्ही रन में तब जूज मरो डर तो नहीं लग रहा पुत्तर? डर? वो क्यों होता है? हाँ, तुझे कैसे पता? वो तो सिंगों में होता ही नहीं हाँ, जैसे बाबा फते सिंग में भी नहीं था उनसे सीख लिया कि धरम के लिए अटल कैसे रहना है चल, हुकम हुआ तो अपने बच्चे का खुद कतल करेगा सिंग और तों और बच्चों पर कभी वार नहीं करते इस हैवानियत के तुम मारत ही हो आला खाजी ने बंदा सिंग के बेटे को जलादों के हवाले कर दिया बंदा ने उसकी लाल दस्तार को चुमा और उसके कान में कहा वाए गुरुजी की फते बेटे के चेहरे की तरफ देखा और निर्भै होने के लिए कहा बेटे ने भी वाए गुरुजी की फते गरज कर जवाब दिया मैं निर्भै हूँ उसने कहा बेटा वाए गुरुजी की फते उचारते हुए जमीन पर गिर पा पुले सुनिहार्ट सत श्री अकाल बंदा सेंग तेरी शांत आंके मुझे डरा रही है ये मेरे अंदर खुस्ती जा रही है इन आंकों को फोड़ मैं तुझे अंधेरे में धकेलतूंगा तेरी टुकडे टुकडे करूंगा रुक क्यों गए मेरी आंकों को तो फोड़ दो गए लाखों और जो तुम्हें तुम्हारे पापों की याद दिलाएंगी उन्हें कैसे फोड़ोगे बंदा सिंग बहादूर के जिस्म को जम्बूरों से नोचा गया बोटी बोटी कर दिया गया मुंगलों की ये दरिंदगी भी बंदा सिंग को आखरी सांस तक उसके उस खालसा पंथ से टस से मस नहीं कर सकी खालसा पंथ जिसकी नीव खुद गुरु गोबिन सिंग ने सालों पहले अनन्दपुर में रखी थी अनन्दपुर जहां गुरु साहब के चारों साहबजादों के मधूर सुर फिजाओं में गुंज थे और सारा वातावरन सुख स्ने और शांती से भर जाता था अनन्दपुर साहब की रौनकों को किसी की नजर लग गई धोखे से वजीर खान ने गुरु साहब से अनन्दपुर का किला खाली कर वा लिया और सरसा नदी पर आकर उनका सारा परिवाद बिखर गया चालिस सिंगों और दो बड़े बेटों के साथ गुरू साहब ने चमकौर की गड़ी में डेरा लगाया दस लाकी फौज लेकर वजीर खान ने हमला बोल दिया दुश्मन के साथ लड़ते हुए पहले बाबा अजीद सिंग शहीद हुए फिर बाबा जुजहार सिंग ने गुरू पिता से आशीर वाद ले जंग में वीरगती प्राप्त की गंगू के लालच ने माता गुजरी जी और चोटे साहबजादों को वजीर खान के खुनी पंजों में सौप दिया जिसने काजी के साथ मिलकर चोटे साहबजादों को दिवार में जिन्दा चिन्ने का फत्वा जारी करवा दिया दिवार ने बच्चों की बहादुरी को सराम किया और उनके कदमों में गिर पड़े वजीर खान के इशारे पर जल्लादों ने बच्चों के सिर कलम कर दिये गुरू साहब ने इस तरह सरबंस वार के मानवता की खातिर अपना फर्ज निभाया 1708 सरहंद तीन साल बीद गये थे जिस जगह पर छोटे साहबजादों को दिवार में चिन कर शहीद किया गया था उस दिवार को वजीर खान ने तूटा हुआ इसने छोड़ दिया था ताकि वो भायानक दृष्ष लोगों को उसकी दहशत की याद दिलाता रहे पर उसके विप्रीत लोग वहां आकर साहबजादों की स्मिलती को परणाम करते कईयों को तो वहां वाहे गुरू की आवाजें भी सुनाई देती और तो और कोई श्रधालू हर महीने उनकी शहीदी के दिन वहां जोड जला जाता कौन जला जाता पता नहीं चलता था आज भी इस महीने की वही तारीख है वजीर खान की दह्शत के सामने वो कौन सा सिर्था जो जुकने के लिए तैयार नहीं था रजिया बीटी जल्दी कर कमरुदीन ये जोड किसने जलाई पता नहीं जनाब मैं तो नमाज पढ़ने गया था ओए मोहतरमा इधर आओ यों कमरुदीन ये वरत अभी यहां आई थी जनाब बेशक बुड़ाबे में मेरी नजर कमजूर हो गई है पर अच्छे बुरे की पैचान है इसे मैंने पहले यहां कभी नहीं देखा ये जोड तो साहिबजादे अपने बलितान की हमारे दिलों मे जगा गये हैं जो हमेशन जलती रहेगी ए लड़की दरोगा साप के सामने उंचा बोलती है जल भागयां से नहीं तो बाकी हम दर्दों की तरह तुझे भी कालकोट्री में बंद कर दिया जाएगा जल भागयां से कमरुदीन जी जनाब लोगों को तो हम कैद कर लेंगे पर लोगों को कैसे कैद करेंगे जो इस दिवार से आती है इसलिए इस लड़की के दिये को जलाने के थोड़ी देर बाद मैं दिये को यहां से उठा लेता हूँ इस तरह से उसकी श्रधणजली भी पूरी हो जाती है और सरकार के कानों तक बाग भी नहीं जाती औरों की मैं क्या कहूँ जब मैं खुद कई बार यहां से गुजरता हूँ तो मुझे वहे गुरू वहे गुरू की आवादे सुनाई देती है सुना जनाब जनाब, ये सब अफ़ाहे हैं कौन से वहे गुरू की आवाद और कहा से आएगी वैसे अब सिखों के पास बचाई कौन है गोबिंद के बड़े बेटों को तो चमकौर के लड़ाई में मरवा दिया और छोटों को सरहन्द में मार दिया हिंदू और सिखों को आपने ऐसे भयानक तारे दिखाए कि सारे डर के मारे सहमकर घर में बैठ गए है और बात्षा की आँखों में धूल जोंखने के लिए आपने दरबार में दो सिख आली सिंग और माली सिंग को दिवान की बदवी दे दी है तो बता दीजिए वो कौन सी परिशानी है जो आपको अपनी ही उंगलियों के पटाके बजाने के लिए मचबूर कर रही है गोबिंद सिखों का गुरू जो हमेशा मेरी मार से बश्टा रहा मैंने उसके बच्चों तक को मरवा दिया फिर भी उसने आकर मेरी चौकट पर सर नहीं जुकाया मैं चाहे सारे सिखों को क्यों ना खत्म कर दूँ जब तक उनका गुरू जिन्दा है मेरी समस्या जैसी की तैसी बनी रहेगी खान साब ये दोनों आपकी समस्या का हल करके दिखाएंगे जिसका सर कलम हमारी तलवार ना कर सकी क्या तुम उसका शिकार करोगे जी हाँ हमारे वार से मरेगा गोबिंद और सदमे से मरेगी पूरी सिख कौम तुमारे जवाब ने तो मेरी उमीदों के बंदर वाजे खोल दिये सुचनन इनकी जोलियां सोगातों से भर दो जी बादशा गुरू को दक्षिन की तरफ ले गया है उत्तर की तरफ ना आ पाए और अगर कहीं जाए तो सीधा उपर जाए जाओ गुरू की हत्या खान साब अपनी सोच के बारे में तुबारा सोच ले ना कोई बुरी बात नहीं उस गुरू की मौत में ही मेरी जिंदगी है इससे पहले कोई और मुसीबत मेरी तरफ आए महांच जी महांच जी महांच जी कोई अपने डेरे पर आया है आते ही उसने तो मठकी मर्यादा मिट्टी में मिला दी बकरे काटे और अपने परसाद बनाने वाले चुले पर मास पकने रख दिया और खुद वो आपके पलंग पर पसर कर बैड़िया कौन है जिसने इतनी हिम्मत की बाबाजी सबक सिखाओ उसे वहां बैठे ही पलंग समेथ धर्ती पर उल्टा कर मारो फिर जाकर पूछना कर दो तो मादोदास अंकार के अंदकार से निकल सच्चाई की रोष्णी में आ तुमने कुछ सुना नहीं मांति जी आपने तो कुछ भी नहीं कहा मादोदास परमात्मा की आवाज सिर्फ आत्मा सुन सकती है और आत्मा की आवाज सिर्फ परमात्मा येवल मंत्र दुनी जमाने से शांती नहीं मिलती जित को शांत रखना भी जरूरी है तुम भटक चुका है मादोदास आज पहली बार तेरे सभी तंत्र मंत्र बे असर साबित हुए है तेरे डेरे पहुचने वाला शक्स कोई मामूली इंसान नहीं है काफी नाराज लगता है तू हमारे से तू यही सूच रहा है ना कि इन्होंने तेरे डेरे की पवित्रता भंकर दी माफ करना माराज मेरे पवित्र स्थान पर निर्दोश जीवों की हत्या हुई है उनके खून से आश्रम की मिट्टी लाल है अब मैं यहाँ ध्यान नहीं लगा सकता गुरूस साहब ने कहा यही तो मैं तुम से जानना चाहता हूँ के बाहर जब बुगल सैंक्रों निर्दोश बेकसूर इंसानों को बक्रों की तरह हलाल कर रहे हैं वो कौन सा ऐसा मंत्र है जो सरे आम हो रहे अत्याचार की तरफ तुम्हारा ध्यान नहीं जाने देता राजोरी के रहने वाले हो तुम्, तवी, सतलूज, ब्यास, रावी, जबुना, गंगा, नर्मदा इन नज्यों को पार कर गुदावरी के पास आडेरा लगाया है मेरी मानों एक बार फिर से सफर शुरू करो रास्ते में तुम्हें गरीब मेहनतकश रोते हुए किसान मिलेंगे उनके आंसूर पोचना, उनकी मुस्कुराहट के पीछे बैठा परमात्मा तुम्हारा इंतजार कर रहा है अंतरियामी, आप कौन है? गुरू साहब ने कहा, वो ही जिनको तुम जानते हो ऐसे नहीं मादो, मन की आँकें खोल आप तो साक्षात गुरू गुबिन सिंग जी हो हाँ मादोदास, जैसे ही गुरू साहब को दादू दुवारे के महंत जैतराम से तेरे बारे में पता चला, सीधा तेरे डेरे चले आए मेरा सा भाग्य गुरू साहब ने कहा, अपना भाग्य और जगा तुम करमवीर हो, जिस करम के लिए इस धर्ती पे आये हो उसकी कमान संभालो, तुम्हारा स्वभाव तो शिकारियों जैसा है जल्म के सतायक हुए वो लोग उतने ही मासूम और बेकसूर हैं जितने तुम्हारे तीर से मरते हुए हिर्णी के वो दो बच्चे जो पैदा होते ही तुम्हारे सामने दम तोड़े जिनको तुम तडब तडब कर मरता हुआ देख न सके और शिकार खेलना बंद कर दिया तीर भी तोड़े थे और कमान भी फेंगे थे उस पीड़ा की तडब ने तुम्हें लक्षमन देव से मादोदास बना दिया अंतर्यामी मैं गुरु साहब ने कहा हां हां तुम कौन जी मैं आपका बंदा वो कौन से बापी है जो बेकसूर लोगों का खून बहाते हैं कैसे सजा देगा उन लोगों को तंतर मंतर से उनके पलंग उल्टे करके तंतर मंतर वाले मादोदास की मौत तो आपके दर्शन करते ही हो गई थी बाजावाले साहियां अब आपके सामने आपका बंदा है अब आप अपने इस बंदे को ऐसा सिंग बनाओ जिसकी तलवार किसी बेगुना पे उठे ना और किसी पापी को बख्षे ना गुरू साहब ने कहा बस तुम्हें बंदा ऐसा बाहदूर सिपाही बनाएंगे जो इंसानियत के दुश्मनों को लोहे के चने चबवाएगा अब तुम्हें हम गरीबों मजलूमों का सहाई खालसा बनाएंगे नांदेर में गुरू जी ने अपना डेरा गोदावरी नदी की किनारे लगाया वहां का वातावरन बड़ा ही मनोहारी था हिरनों का जुन्ड चुपचाप आकोने में बैठ जाता और मोर भी नाचना पूल शान्त होकर बैठ जाते इस तरह के वातावरन में आकर माधोदास और उसके साथ ही धन्य हो गए युद्ध के मैदान में घोड़े हमारे शरीर का हिस्सा होते हैं इसलिए तुम्हारे और घोड़े के दर्म्यान सही तालमेल होना बहुत जरूरी है थोड़ा वक्त लगेगा माधोदास सबसे पहले ये सीखना है कि अपना बचाव कैसे किया जाए चलो अब तुम वार करो ना ऐसा करके तुम एक वार को रोक रहे हो और दूसरे वार को न्योता दे रहे हो जब तलवार तुम्हारे हाथ में हो तो नजर दुश्मन पर होनी चाहिए लाल रंग सिर्फ तुम्हारी तलवार की शान बढ़ाए तुष्मन की दलवार हमेशा बेरोनक रहे जंग हौसले से जीती जाती है पर असूलों के लिए लड़ी जाती है पंजाब के हालात बेहच जिंता जनक है इस वक्त सबसे ज़्यादा जरुवत है लोगों का साथ देने की जंग के असूलों को जान लेना अत्यंत जरूरी है इतने सालों बाद भी वह थोड़े अभ्यास के जरूरत है गुरू साहब ने समझाया लोगों को अगर जालिमों से बचाना है तो अपने आप को बचा के रखो नासमझी से आगे बढ़कर दुश्मन के हत्यारों की बेर चड़ना बेवकूफी है गुरू साहब ने बंदा सिंग को समझाया अगर आपकी मौत औरों के लिए प्रेड़ना नहीं बन सकती तो शहीद होने का कोई फाइदा नहीं है जो दूसरों को हिम्मत से मरने का हुनर सिखा दे यह जगा गुरू साहब ने कमाल की चुनी है कमाल जगा का नहीं है गुरू साहब का है जहां भी जाकर बैठ जाते हैं वही एक नया आननपुर बसा देते हैं सच कहती हूँ अगर माता सुंदरी जी, माता साहब को और भाई मनी सिंग जी यहां नांदेर आजाते तो उनका भी यहां से जाने को दिल नहीं करता मैंने सुना है कि गुरू साहब की देख रेक में अननपुर में जो रौनके थी वैसी रौनक की मिसाल कहीं नहीं है मैं गुरू साहब के बारे में सब कुछ जानना चाहता हूँ आप तो उनके साथ काफी सालों से है ना बताओ ना माधुदास दरबार सज़ते ही अनकिनत संगते आती जाती हर तरफ खुशी का माहौल था इन खुशियों को और भी चार चान पताय कब लगते कब भाई साहब जब गुरुजी के चारो साहबजादों को इलाके में हसते खेलते देख लोगों के चेरे खेल जाते इक शहर है अनंदप रमनीक ने नजारे इस शहर दे गगंते जग देन चार तारे हसे अनंद पुरतो खुलके जिना लुटाए तारे अकॉषितों तरती सजोन आए एपार एपार और वेजी इस तरफ कर दो जथिदा जोरवर सेंग और जथिदार पते सेंग तरबार में ओरंगजाइब और वजीर खान को पेश करो प्रेंगजाइब बनने के लिए तेयारी नहीं हो रा हां वीर जी कोई भी वजीर खान नहीं बन रहा खबरदार इस वक्त हम किसी के वीर जी नहीं राजा है राजा और वो भी बहुत गुस्से वाले राजा पति सिंग, राजा तो बड़ी गुस्से वाला है कोई बात नहीं, कल हमारी बारी है दोशियों को पेश करो नहीं तो तुम दोनों को बर्खास कर दिया जाएगा रुको रुको, खाल साजी, रुको ना सिंग जी, थोड़ी देर के लिए औरंग्जे बन जाओ आप वजीर खान बन जाओ वो क्या कह रहे हो साइब जादे, मैं क्यो बनू औरंग्जेब ओना जी ना, वजीर खान तो हमारा दुश्मन है मैं दुश्मन कभी न बनू वो तो इतना नीच है, कि अगर कहीं हमें मिल जाए, तो हम तो उसे वहीं पकड़ लें सिंग जी सिंग जी वजीर खान बन जाओ ना, बन जाओ ना गंगु, गंगु, यहाओ, यहाँ आओ आओ ना अच्छा ठीक है अगर आप हमारी बात मानोगे तो हम गुरु माता जी को कहकर आपको आट दिनों की चुट्टी दिला देंगे अगर यह बात है तो फिर ठीक है वजीर खान बन जाओ वजीर खान ही औरंग दे नहीं वजीर खान मैंने इसको पहले देखा था पहले आप दोनों भाई फैसला कर लो कि मैं वजीर खान हूँ या औरंग जेब उसका फैसला हम करेंगे हमें पहले औरंग जेब की जरूरत है हाँ तो महराज औरंग जेब हाजिर है औरंग जेब आपको हम अपने गुरू दादाजी पर की जुल्म की सजा देना चाहते हैं पर हम निहत्थे पर वार नहीं करते इसलिए आपको हमारे साथ युद करना पड़ेगा अगर आप जीत गए तो सजा माफ और अगर हम जीत गए तो आपको हमारा मुल्क छोड़कर जाना पड़ेगा महाराज मेरी अवकात नहीं है जीतने की मैं बिना युद किये ही आपका मुल्क छोड़कर जाने के लिए तैयार हूं बहुत देर हो गई है गुरू माता जी मुझ पर गुस्सा होंगे मैं चलता हूं महाराज और इंग तो भाग गया देख लेना एक दिन सभी मोगल ऐसे ही हमारा मुल्क छोड़कर भाग जाएंगे महाराज बहुत मेहनित की है आपनी और इंग्जेब तो भाग गया अब आपको भूख लगी होगी चलकर कुछ खा लीजिए नहीं अभी हमें बहुत काम है सोच लो महाराज मखन के साथ गरम-गरम चूरमा तयार पुतर मखन तो निकल आए तभी दूंगी ना पहले बड़ा खाएगा तभी तो बड़ा होगा क्यों चोटे पहले खाके बड़े नहीं होते जो बड़ा ना चोटा उसने तो भूख ही रह जाना है प्रेमो इधरा मधानी को भी पता है तुमारी भूख का आज तो पहले से कहीं ज्यादा मखन निकला है बच्चों को मखन दे दे जल्दी चल्दी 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 मखन से ही पेट भर लोगे ही चूर्मा कौन खाएगा चूर्मा मुझे दीजे गुरु माता सच में आज तो बड़ी भूख लगी गंगु चूर्मा ने लाया ये रहा माता कंगु तू आट दिन की चुट्टी के लालच में होरेंग से बनने को तयार हो गया अगर तुझे बड़ा लालच दिया जाए तो भला तू क्या कुछ करने को तयार हो जाएगा नहीं जी मैं तो बस ऐसे ही खेल रहा था खेल में भी रिश्वत लेना ठीक नहीं है पुत्तर तुम सुबर से कहां गए थे गुरु माता जी पहाडी राजाओं और मुगल फॉज की नियत कुछ ठीक नहीं लग रही गुरुपिता के साथ बैठे सला मशवरा कर रहे थे वीर जी पर हमारे सिखों की फॉज मुगलों की फॉज से कम क्यूं है शेहर गिंती में कम होते हैं पर राजपूरे जंगल पे करते हैं जुरावर सिंग शेहर की तरह आजा हाँ वीर जी ये देखो वीर जी वीर जी मुझे भी खिलाओ मुझे भी खिलाओ ओ हो फटे सिंग तु एक तरफ हट जा तू अभी चोटा है देखो वीर जी उतना खुद नहीं जितनी बड़ी कि ओ हो इतना जोश खुद ही तो कहते हो वीर जी पूरे जोश के साथ हाँ चल ध्यान से खेल अब मैं भी आपके जितना हो गया हूँ अब नहीं आप मुझे रोक सकते चाहे पास खड़े हो कर देख लो चलो खिलाओ मुझे जिद ना कर तुमें चोट लग जाएगी फिर क्या हुआ खेल चोटे तो लगती ही है यह खेल नहीं यह गतका है जो युद के मैदान में काम आता है फिर तो मैं जरूर सिखूंगा मैं भी युद पे जाऊंगा अब जल्दी जल्दी खिलाओ मुझे नहीं तो मैं अजीत वीर जी को बताऊंगा चल फत्ते सिंग का पीछे अर जा वीर जी खेल लो ना हाँ हाँ चल ध्यान से ध्यान से खेल आज किसी को डान पड़ेगी आज किसी को डान पड़ेगी डान पड़ेगी डान पड़ेगी डान पड़ेगी डान पड़ेगी वीर जी खेल लो ना फत्ते सिंग क्या हो गया आव तश्रीफ लाओ चलो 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 बाबा फते सिंग के सर सजीद दस्तारे देख गुरु साहब ने निहंगों की प्रथाशूर की थी फते सिंग चोटे और सब के लाडले थे इसलिए सिक संगत निहंगों को भी गुरु साहब की लाडली फोज कहकर बुलादी है आनन्दपुर के धोखे, सिर्सा के कहर, गंगु के लालच और चमकार के घमासान युद्र के बाद मुगलों के कड़े पहरे को भेथते हुए गुरु साहब माची वाड़े से सलोनी गाउं होते, गाउं जट पुरे से गुदर रहे थे के रास्ते में उनको राय कोट वाले चौधरी राय कल्ला मिले सचे पाशा जीओ, मैं तो आपके पालकी में दर्शन करके धन्य हो गया, और कोई सेवा है तो हुकम कीजिए गुरु साहब ने कहा, किसी भरोसे वाले समझदार गुरु मुख प्यारे को सरहन भेजो, हम माता जी और छोटे साहबजादों का हाल जानना चाहते हैं सरहन की तरफ से आ रही हवाओं में बेचैनी सी है गुरु पाशा जीओ, मेरे नौकर नूरा माही की बेहन का निका सरहन्द में हुआ है इसको हम अभी भेई देते हैं, और किसी को शक भी नहीं होगा रजिया, रजिया, देख मैं तेरा भाई, राइकोट से तुझे मिलने आया हो मैंने तो सुचा था कि मेरी रजिया बेहन मेरे साथ लड़ेगी कि मैं उसके पास इतने दिनों बात क्यों आया पर तु तो मेरे साथ ज़रा भी बात नहीं कर रहे क्या हुआ, इतनी नराज है अपने भाई से रजिया, नूरा मुझे सब कुछ खोल कर बताओ इसे असल में हुआ क्या है? गुरू गोबिन सिंग के छोटे साहिब जादो वो जब दीवार में चुनवाया गया था रजिया उस जगह से थोड़ी ही दूर घड़ी थी लखी भी ने? टोडरम वालने वजीर खान से जगह खरी थी अब वो उसी जगह पर माता और बच्चों का संस्कार कर रहा है यहां क्या हो रहा है लखी बड़ी हिम्मत दिखाई बड़ी है गड़ी गुरू साहब ने कहा मुगलिया सल्तनत की जड़ उखर गई अब इसके दिन उंगलियों पर गिने जा सकते हैं कौम की खातिर सब कुछ कुर्बान करने वाले के माते पर जरा भी शकर नहीं हाँ जब कभी भी हम उनके सामने माता जी या साहवजादों की बात करते हैं तो तेरा पाणा मिठा लागे कहकर बात शुरू होने से पहले ही खातम कर देते हैं आज के दिवान की समापती होने से पहले अगर संगत में किसी ने कुछ पूछना हो तो पूछ सकता है गुरु जी अगर कोई पाप करता है तो क्या उसको इसी जनम में भूगना पड़ता है हाँ बिलकुल गुरु साहब ने समझाया पापों का हिसाब यहां ही दे कर जाना है गुरु साहब ने मुश्कुरा कर कहा तो आखिर तुम पहुंची गए बड़ी दूर से आये लगते हो जी गुरु जी हमें अशीरवात दीजिए गुरु साहब ने कहा वाई गुरु तुम्हारी मुरादें पूरी करें गुरु जी पापी और अपराधी में क्या अंतर होता है पापी वो होता है जो पाप करने के बर में सूचे अपराधी वो होता है जो उस सूचे हुए पाप को अंजाम तक ले जाए क्या पापी का चेहरा पढ़ा जा सकता है? पापी का पाप उसके चेहरे पर साफ शब्दों में लिखा होता है, जिसको हम सिर्फ मन की आखों से ही पढ़ सकते हैं. ये तो फिर आपके जैसे अंतर्यामी ही पढ़ सकते हैं. हम तो किसी पर भी धोखा खा सकते हैं. गुरू साहब ने कहा धोखे से ही तो पांच में गुरू साहब को लाहोर बुलाया गया था क्या उनको पता नहीं था पता था पर रब को प्यार करने वाले रब की रजा में ही रहना पसंद करते हैं गुरु जी, इन तुरकों के पापों का हिसाब कौन करेगा? क्या उनको भी कभी उनके किये सारे जुल्मों की सजा मिलेगी? गुरु जी, इतनी भी गर्मी नहीं, फिर इन दोनों के माथे पर पसीना? इन दोनों की आँखों में मैंने अजीब सी बेचैनी देखी है, भाकी आप जग्याता हो। गुरु सहाब ने समझाया, खालसा जी, हर एक प्राणी अपने आप में पूरा ब्रामांड है, किसी के ब्रामांड में जांग कर देखोगे, तो उसके गुन अवगुन आपके अंदर आ जाएंगे। अच्छा यही होगा, कि हम अपने अपने ब्रामांडों की खोज करें, इसी खोज में ही हमारे मन को सुख और शांती प्राब्द होगी। जो ब्रहमंडे सोई पिंडे, जो खोजै सो उपावे। क्या सोच रहा है। किसी की फीट पीछे वार करना मुझे तो ठीक नहीं लग रहा। खमाल है, पहली बार मिलकर गुरू का इतना सर हो गया तेरे पे। देखा नहीं, वो कैसे मुस्करा रहे थी। जैसे उन्हें पताओ कि हम क्या करने आया यहां। मैं तो उनकी मुस्कराट देख कर ही डर गया। गुरू सहाग की आँखों में कितनी सचाई है। देखा तुने। मैं अपने शिकार की आँखों में उसे मारने के बाद देखता हूं। यह देखने के लिए कि वो मर गया या नहीं। मैं तो कल सुबह ही वापिस जा रहा हूं। वो रुहानी गुरू के नई चेले, वो जिसका नाम वजीर खान है न। उसके अंदर शैतान की रू है। उसने तेरे इसी गुरू के बच्चों को कितनी बेरह में से मारा था। याद है न, अगर यहां से खाली आद गए न, तो वो तेरे साथ तेरे सारे परिवार को जे भी जादा पहरह में से मारेगा। अब रब का नाम ले और शान तो कर सोजा। दो चार दिनों में में गुरू का काम तमाम कर दूँगा। दूबार पहरा देना। बस। शुक्रिया। यह पंजाब का नक्षा है। मादवदास इस नक्षे को ध्यान से देखो। यह अनन्दपुर्जाहब, यह सरहन और यह चमकौर इस नक्षे पर से जालिमों का नाम और निशान मिटा देना है। जिस वक्त मादवदास ने शस्त्र विद्या के साथ साथ गुर्बानी में लीन होना भी सीख लिया। गुरू सहाब ने मादवदास को अमरिच चका कर खाल्सा पंथ में शामिल कर लिया। निरंकार ने अपनी माया से ये एक ऐसी तस्वीर बनाई। एक तरफ भाई दया सिंग जी जिनको गुरू सहब जी ने पंज प्यारों के साथ पहली बार अमरिच चकाया था। और दूसरी तरफ बन्दा सिंग बहादूर जिसको आखरी बार गुरू सहाब ने अपनी हुजूरी में पंज प्यारों के द्वारा अमरिच की दिख्षा दे। जब मैं पहली बार सिंग सजा था ना बंदा सिंग तब मेरे भी यही हाँ भाव थे। भाई देया सिंग जी ये पगड़ी ये पगड़ी तो ऐसे है जैसे सर पर ताज है मैं इस ताज को पंजाब की शान बना दूँगा। आपने ये ताज पहली बार कहां पहना था। अनन्दपुर। जब भी आपननपुर कहते हो मुझे परिवार का बिछड़ना याद आ जाता है। सरसा नदी पर बिछड़ने के बाद माता सुंद्री जी की गुरु साहब जी के साथ मुलाकात कहां होई थी। राय कोट से गाव दीने कांगर होते हुए गुरु साहब ने तलबंडी गाव पर जाकर डेरा लगाया। धीरे धीरे संगतें जुड़ने लगी। और वजीर खान बादशा ने सरहन बैठी हुई फौजों को दिल्ली बुला लिया। और वजीर खान शान्त होकर पैठ गया। बंदा सिंग देखते देखते तलबंडी में ऐसी रौनक हो गई कि पाव रखने की जगा नहीं थी। माता सुंदरी जी उस वक्त दिल्ली में थी। ये खबर उन तक पहुची। आओ सुखा सिंग, कैसे आये हो, सब ठीक तो है ना। गुरु साब, साबो की तलबंडी पहुच गए हैं। फिर से भारी संक्या में लोग आ रहे हैं। दिवान सज रहे हैं। संक्ते जूड रहे हैं। ओए भले आदमी, ये तो खुशी की खबर है। तुझे देखर तो मेरे हाथ पर ठंडे हो गए थे। मैंने सोचा पता नहीं क्या हो गया। तू ठेहर यहां। मैं अभी जाकर ये खुशी की खबर माता सुंत्री जी को… रुको भाई माले सिंग जी। ये खुशी मेरी खबरहाट का कारण नहीं है। अच्छा। चारों साहबजादे और माता जी। क्या हुआ साहबजादों और माता जी को। बस एक दो को छोड़के आपके सहबजादों की सारे कपड़े तयार है। माता जी वाई गुरी ने आपकी अर्दास परवान कर ली है। सुखा सिंग बड़ी अच्छी कवर लेके आया है। गुरु साहब जी इस वक्त तलवंडी में है। फिर से संगत जुड़ने लगी है। वहां दिवान भी सचते हैं। तेरा लाख बार शुकर है मेरी ताता। तुने मेरे दिल की मुराद पूरी की। आप सब आभी इसी वक्त सापों की तलवंडी के लिए तयारी करेंगे। भाई सुखा सिंग जी आपके मूँ में खीशक कर। समझनियारी में आपका कैसे शुक्रियादा करूँ। आपने हमें जीवित कर दिया। सुखा सिंग मुझे ये बता रहा था कि.. बेवी चारो लाल के बारे है न सुखा से… वो चारो.. हाँ.. बोलो.. वो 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 वो चारो वही पे.. वो चारो वहा है तो फिर तेर किस बात की.. जल्दी करो.. दिल करता है.. अभी ये उन चारो को कसके सीने से लगा लू। ऐसा लगता है जैसे अपनी अउलाद का स्पर्श महसूस कर रही हूँ अपनी बेटों को मिलने की बड़ी चाहत है जल्दी तलबंडी पहुंचते है बड़े चाहसे चले ते माता साहिब कॉल बता अब सुखा सिंग मैं तेरी बाते माता जी को कैसे बताओं ए सचे पाश्या हमारे में तो हिम्मत नहीं माता जी के सीधे उचाहत बरे दिल को ठेस पहुंचाने की खुरु जी हमें माफ कर देना ये काम अब आपको खुद ही करना पड़ेगा बड़े चावानाल तुरी सी मा के पुता दे दीदार होनगे पुत पोनगे कले जे ठांड मेरे ते समने दातार होनगे ते समने दातार होनगे बड़े चावानाल तुरी सी मा के पुता दे दीदार होनगे कर दे दातार होनगे चुम चुम निक्के आनू गोदीच खिडावांगी वड़े आनू कोटके कलेजे नाल लावांगी रखा हिक्च बणा के चैन दिल्दा वखा हिक्च बणा के चैन दिल्दा वखा दे खुमार होणेंगे ते समने दातार होणेंगे बड़े चावानाड तुरीसी माम के पुत्ता दे दीदार होणेंगे गुरू साहब ने कहा उठ भी जाओ अब आने जाने मिलने बिछडने के साथ ही निरंकार की दुनिया चलती है भाग में लिखा जीव आत्मा को भोगना पड़ता है संजोग विजोग दो एकार चलावै लेखे आवे पाग बच्चे और माता जी कहीं नजर नहीं आ रहे निरंकार की रजा में खड़े गुरू साहब ने कहा पर मैं तो माता को भी देख रहा हूँ और बच्चों को भी कहा है गुरू साहब ने कहा मेरे सामने माता माता जी भी है और ये बच्चे भी है जी मैं अपने बच्चों के बारे में पूछ रही हूँ गुरू साहब ने कहा मैंने भी बेगानों की तरफ इशारा नहीं बच्चे और चारों साहिब जादों के बारे में पूछ रही हूँ गुरू साहम ने कहा, इन पुत्रन के सीस पर वार दिये सुथ चार, चार मुए तो क्या हुआ, जीवत गई हजार मुकाल जैचो कोई, रुग पर के ले गया है, मावार वार बेखे, करके हजार जैरा, उत्रा बगेर दिस्दा, सारा जहां हने रा, फोड़ी ने जीवी छोड़े, मुड़के नहीं मिलाए पिचार सहे बजादे गुरू साहब ने भाई दया सिंग से कहा, बच्चों की माता से कहो, उनको अपने बच्चों की शहादत पर आंसू बहाने का पूरा हक है, लेकिन अपने चारों पुत्रों के साथ साथ उन हजारों की कुर्बानियों को भी शामिल कर लें, जिन्होंने हमारे एक इशारे पर दुश्मन की तलवारों के नीचे अपने सर रख दिये, वक्त गवा है, जब जब भी चमकौर की गड़ी का दरवादा कुला, मेरे पांच सिंग दुश्मन का सामना करते हुए शहीद हो गए, फिर क्या हुआ, अगर उनमें मेरे बेटे भी थे, क्या मैं अपने बेटों का सोक मनाओं और बाकी सब को भूल जाओं, हर्गिज नहीं, ये बे इंसाफी मैंने न कभी अपने खाल से के साथ की है और नहीं कभी करूंगा माता जी, जोर्मा तयार है मैंने तो चारों के लिए जोर्मा बनवाया था, आपने तो मेरी जोली इन सब से भर दी, इन सभी में बांट दो ममताते महर होई, वेखे अजब नजारे, बेठे हजार होके, गोबिंद दे लाल चारे पुत्राच खाल से विच्छ, ना फर्क है न दूरी, भर दी, आपे ही खाने चूरी, ता देर पुत्र हजारा चोली मेरी जपाए ओ, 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 एचार सहब जादे, हजार सहब जादे, एचार सहब जादे भाई दया सिंग जी, अब तो मैं भी सिंग सच गया हूँ, गुरु साहब मुझे भी आप सब के साथ सरहन ले जाएंगे, और वहां जाकर, हमें हिसाब लेना होगा, साहब जातों के खून के हर कत्रे का, जल्दी पंचाब चलो, ये वजीर खान, चुप बैठने वालों में से नहीं है, गुरु को मारने के लिए दो पेशेवर कातिल भेज दिये, मुझे तो ये फिक्र है के बच्चों पर जुल्म करके और पीठ पीछे हमला करने की आदत डाल कर, कहीं आप सूर्माओं की तरह युद में लड़ना ही ना भूल जाओ, क्या होगा, अगर कभी गुर कुछ नहीं कर सकता, जरीले सांप शिकार पर निकल चुके हैं, बस अब दसने की देर है, आजा, जी गुरु साहर, देख के आते हैं, तंबु में ही रखा था ना, हाँ हाँ, तु चलतो से ही, तु बहार रुखना, मैं बस अभी काम तमाम करके आया, चल, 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 कराम से, कराम से, कराम से, इतनी रात गया, इन गोडों को क्या हुआ, चल, देख के आते हैं, यहाँ तो सब ठीक है, तु ओके बसे ना, करें दो घोती है, ना बसाहर प्रका Jana trips, तु बहार defending Rebir, जो Palace, यह blessed one me तो दोस्ता हुआ, तु अरुना एक हoka hardware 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 hardware, पकड़ो इसे इसने अपने साथी के साथ मिलकर गुरु साहिब पेवार किया है कान है तू कहां से आया है मुझे वजीर खाने गुरु साहब का जख्म काफी गहरा था वेद्दे ने उसको सी कर खून का बहना तो बंद कर दिया पर जख्म की गहराई के बारे में उसे ठीक अंदाजा नहीं लग पाया गुदावरी के किनारे बादशाब बहादुर शाह के डेरे से सिंगों ने एक अंग्रेज डॉक्टर को बुला कर इलाज करवाया उसने तसली दी के जख्म तो ठीक हो जाएगा और गुरु साहब को कम से कम छे महीने आराम करना पड़ेगा ज्यान रखना होगा खत्रा बढ़ सकता है बन्दा सिंग मैंने कहा था आप से वो शांत नहीं बैठेगा जालम वजीर खान पंजाब से संदेश आया था के गुरु साहब के भेजे पैगाम घर घर पहुंच गए है लोग घरों की छतों पे खड़े होकर सच्चे पाथ्षा की राह देख रहे हैं गुरु साहब की चाती का जख्म उनको घोड़ी की लगाम नहीं पकड़ने दे रहा था इसलिए उन्होंने कुछ चुने हुए सिंगों की मौजूद्गी में अपने पंज प्यारों की सहमती से अपने घोड़े के शैसवार को नुक्त करने का फैसरा सुनाया पंजाब को जाने वाले जथे की अगवाई बंदा सिंग बहादूर करेगा जो हो कम गुरू साहब जी मैं इसको अपनी कुछ सौगातें भेंट करना चाहता हूँ ये हैं हमारे तरकश के पांच तीज वो है नगाड़ा, खालसे के गरजने की आवाज ये है केसरी निशान, खालसे की पहचांग अब हम बताते हैं कि हम किस रूप में तुम्हारे साथ हूँए गुरू साहब ने फिर भाई विनोज सिंग, कहन सिंग, विजे सिंग, बाज सिंग, और भाई राम सिंग को आगे बुलाया ये हैं पंज प्यारे, इनके रूप में हम हर वक्त तुम्हारे साथ होंगे इनकी रजा में रहकर तुम्हें चलना पड़ेगा इनके हुक्म को तुम अटल होकर मानोगे जो हुक्म गुरू साहब जी फिर गुरू साहब ने पंज प्यारों से कहा आप पंज प्यारों को बंदा सिंग का ख्याल रखना है जब कभी ये खाल सापंत की नीती से भटके इसको सही रास्ते का मार्द दर्शन करवाना है हमारे पास समय बहुत कम है हमने पच्चिस सिंग और तैयार किये है जो आपके साथ जाएंगे मुगलों की बुरी नजर से बच्चते हुए आप सभी को बड़ी फुर्ती और चुस्ती के साथ यहां से रवाना होना है पांच-पांच सिंगों का जथ्था बना कर निकलना है लंबार रास्ता लेना पड़े कोई परवा नहीं ले लेना गाउं बुडिया पहला पड़ाओ होगा बंदा सेंग गोड़े की लगाम तुम्हारे हाथों में होगी तुम सिंगों के जथ्थे के सरपरस्त हो लड़ना पड़ जाए तो मेरा इंतजार नहीं करना पीछे कभी नहीं हटना किसी को कुछ कहना सुनना है कल सबेरे जथ्था पंजाब को रवाना होगा तू तो एकदम पठान लग रहा है हाँ कोई भी पैचान में नहीं आ रहा मुगलों की बुरी नजर से बचकर जो निकल ला है गुरू साहब मुश्कुराए और कहा हमें पता था तुम आओगे कोई सवाव? जी सिंग तो और भी बहुत है जो शुरू से आपका साथ देते आ रहे है फिर आपने इस बंदे को ही क्यूँ गुरू साहब ने कहा तुम्हारे सवालों में इमानदारी है बंदा सेंग हमें काफी समय से किसी योधा की दलाश थी इस लिए हम तुम्हारे मठ में पलंग पर विराजमान हुए थे गुरू जी इतना विश्वास दिलाता हूं कि मैदाने जंग में बंदे का खंडा खड़गेगा जब तक आप आकर कमान नहीं समालते गुरू साहब ने कहा अगर हम ना सके आपने ही तो सग्बुधी दी है होता वही है जो अकाल पुरक चाहता है उसकी मर्जी को मैं आपका हुकम समझ लूँगा गुरू साहब ने पूछा क्या तुम्हें हमारी कमी महसूस होगी जी नहीं क्योंकि मैं तो सिर्फ सिंगों की अगवाई कर रहा हूँ सिंगों के असली सिनापती तो आप ही हो गुरू जी ये मैं जानता हूँ कि आप सिर्फ मेरे ही नहीं बल्कि हर सिंग के हमेशा संग रहते हो गुरू साहब ने खुश हो कर कहा मेरा बंदा सिंग भादूर तुम वाकी में हर तरह से तयार हो आओ तुम्हारे जाने से पहले अरदास कर ले बंदा गुर किर पाले निकला तेरा बंदा हूँ कह निकला ओले सो निहाँ नात निहाँ बंदा गुर किर पाले निकला तेरा बंदा हूँ कह निकला बन अमन का बदल आ बर सैगा बिज दीबन जुल्म पे कढ़के गा बंदेगा घंदा खड़के गा बंदेदा खंडा खड़केगा बंदेदा खंडा खड़केगा गुरु साहब का जखम काफी गहरा था पर वैद्य का कहना था के उनके शरीर में धीरे धीरे जहर फैल रहा है सिंग ये सुनकर बहुत गवराए हुए थे गुरु साहब ने उनको बुलाकर समझाया के चिंता करने की कोई जरूरत नहीं रब की रजा में ही सबका भला है गुरु साहब ने फिर डिया सिंग जी से कहा गंत साहब जी का प्रकाश करो हम एक रस्म अदा करना चालते हैं उन्होंने फिर ऐलान किया खालसा जी आज रस्मी तौर पर हम एक घोशना कर रहे हैं फैस्रा तो बैसाकी के दिन ही हमने कर लिया था जब हमने पंज प्यारों को अमरे च्छकाया था आज हमने पांच पैसे श्री गुरु गुरुन साहब के आगे चड़ा कर माथा टेक दिया है आज के बाद हमारे भी और आपके भी यही गुरु होंगे अब से कोई भी देहधारी गुरु नहीं होगा हमारी जोत श्री गुरु गुरुन साहब में विराजमान रहेगी और उस तक पहुँचने का एक ही रास्ता गुरु पंथ खाल्सा होगा आज्या पही अकाल की तभी चलायो पंथ सब सिखन को हुक्म है गुरु मानेओं गुरंत हमारी तरफ से सारी संगत फते परवान करें वाई गुरुदी का खाल्सा वाई गुरुदी की फते हैं बुले सोने हाँ हो सिया खाल्ब बंदा सिंग जी हमले की शुरुवात हम नहीं करेंगे अगर उन्होंने हमला किया तो फिर खतम हम करेंगे होई रुको कहां जा रहे हो अपने घर तलाशी लो इनकी हम तलाशी नहीं देंगे अच्छा बड़ा टेड़ा सूर है तेरा तेरी तो जब भी कोई नेक काम के लिए जा रहा हो उसे टोक थे नहीं इस तरह की मुसीबते तो कदम कदम पर टकराएंगे आगे क्या सोचे जा तुम मेरे वल है ता क्या मोचंदा तुद सब किछ मैंनु सौंपया जा तेरा बंदा शिरी गुरु ग्रन सहाब जी को गुर्गदी सौंपने के बाद जिस शाम गुरु सहाब ने संगत को दुबारा ही कठा किया उस दिन नांदेर में सुभे बड़े अन्होने ढंग से हुई थी पंच्छी चह चहाए नहीं मोर हिरन मस्ती करने की बजाए उदास आखों से गुरु सहाब के डेरे की तरफ देखते रहे संगत भी घुराई हुई थी गुरु सहाब ने संगत को समझाते हुए कहा खालसा जी हमारी आप से ये आखरी मुलाकात है हमारा जख्म हमें इश्वर का संदेश दे रहा है कुछ देर बाद हम अपनी अंतिम सांस लेंगे रब के वास्ति गुरु जी ऐसा मत कहिए सचे पाद्शा हमें छोड़ कर जा रहे हुए ये उचित नहीं है गुरु सहाब ने समझाया जैसे निरंकार के दिये हुए स्वास पूरे होते हैं मौत इंसान को अगले सफर का मुसाफिर बना देती है ना पहली पाद्शाइयां दुनिया छोड़ कर गई ना हम जाएंगे हाँ अकाल पुर्ख के हुगम से ये पांच तत्वों का शरीर छोड़ कर हम सदा के लिए परमात्मा में बिलीन हो जाएंगे फिर जो हमें सच्चे दिल से याद करेगा हम उसके पास हाजिर हो जाया करेंगे आप सबने आज से पर्चा शबदा पूजा अकाल पुर्ख की दिदार खालसेदा से दान ते पैरा देना वक्त आ गया है अच्छा अब हमें जाने की आग्या दीजिए हमारी तरफ से सभी संगत को फते पर्वान हो वाय कुली का खालसा वाय कुली फते झालसा वाय कुली वाय का वाय कुली फूज़का की हाँ हाँ आप तीनों के लिए बहुत जगा है आजाओ अंदर आजाओ ओई तुने सिखों के बारे में सुना है तु सिखों की बात छोड़ पहले ये सुन मैंने सुना गुदावरी किनारे बैठा बहादर शाह सेना के साथ दिली को लोट किया दखन में वैली बगावत अब शान्त हो गई है तु सिखों के बारे में क्या कह रहा था अब तो लगता है नदेड बैठे सिंग भी पंजाब को लोट चाएंगे क्यों बुरी खबर है उन अगर हम ना सके आपने ही तो सद्बुद्धी दी है होता वही है जो अकाल पुरक चाहता है उसकी मर्जी को मैं आपका हुकम समझ लूँगा मबारका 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 इतनी खुशी तो मुझे खुदा कभी दिल्ली के तक्त पे बिठा दे तो भी नहीं मिलेगी जितनी आज गोबिन की मौत की खबर सुनके मिली है ये सिक्खों का अंत है जश्न हो यह लगता है जैसे सिर पर आस्मान ही नहीं रहा पिता की मृत्व के बाद पुत्र को परिवार की जिम्मेदारे की पगड़ी पहनाई जाती है इसलिए गुरू साब हम हजारों को पगड़ीया पहना कर चले गए है अब उनके सपनों को पूरा करने की जिम्मेदारी हम सबकी बनती है ये आप क्या क्या रहे हैं गुरू साहब को कुछ नहीं हुआ उनको अपने सिंगों की बहुत चिंता है देखो सोचते सोचते कहीं को दावरी की तरफ निकल गए होंगे भाई दया सिंग जी जाइए ढूंडिये उनको जाइए जैसे पिछली बार आप माच्छी वाड़े के जंगल में गए थे गुरू साब मिल गए थे इस बार भी मिल जाएंगे जाइए भाई दया सिंग जी गुरू पिता को ढूंड के लाइए हम उनके बिना नहीं जी सकते किसी को तो पूछे गुदावरी नदी के किनारे किसी को तो पूछे माता जी आपी पूछे किसे से तो पूछे है पूछूँगी, सबसे पूछूँगी, एक बार माता गुजरी जी मिल जाए, उनसे जरूर पूछूँगी, जिन्होंने ऐसे अनोखे लाल को जनम दिया, जरूर पूछूँगी पूल मा गुजरी ए, पूल मा ए भोली ए, तस तेनू पता सेके ना तेरे पुत जे आपुत, होडा नहीं जहान ते, होडी नहीं तेरे जैई मा तस तेनू पता सेके ना दिल्ली वाल पितानू शहीद होण थोर देगा रीस कोण करू तेरे लाल दी तिल काते जंजुआते सिरव देवार देगा अपड़े हिसे दी छा तस तेनू पता सेके ना गुरू साहिब ने कहा था, हम सब लोग नंदेर से निकल कर पहली बार यहां बुढ़िया में एकठा होंगे पता नहीं था, यहां बैठकर दुख सांजा करेंगे पुत उदे पंज नाम पंज में दा खाल साहिए खाल साजे उदी करमात गें जारे पुत वार के वे जग उतरा हुआ दा खाल से चनाम ते निशां तस तेनू पता सिकहना तस तेनू पता सिकहना मेरा पुत मेरा पुत में विजान दिसा बेड़ा एने हिंद गगे थारिना रब दिया बंदियानू रब वलो हुंदा सदा डोलना ते बोलना मना जान दी मैं सब कुछ साँ हाँ मैनू पता सीगा हाँ पांच प्यारों ने मिलकर फैसला किया है कि अब पीछे नहीं हटना नम आखों से मंजिल धुंदली नजर आती है अपनी आखों से आसू पोचो और दुश्मन की आखों से नींद उला दो क्या हुआ क्या हुआ अचाने किस तरह उठियों गए यह सिर्चिठी नहीं आजादी की किताब का पहला पन्ना है जो पढ़ेगा जोश से भर उठेगा पंजाब दूर नहीं चिठियां मिलते ही लोग भारी संख्या में हमसे जुड़ने के लिए आ जाएंगे पर हम तो खुद तंगी में हैं उन सब का ख्याल कैसे रखेंगे जब कोई मुश्किल आए और जहां हमारा जोर ना चले बस कलगी धर पिता के आगे अर्दास करो सिर्य उपर ठाड़ा गुरसूरा नानकता के कारजपूरा तंगी तोशी भी दूर हो गई और दिल्ली भी नहीं जाना पड़ा इन लुबाने सिखों के दस्पन से हमारी मुश्किले दूर हो गई यह क्यों भाग रहा है बंदा सिंग जी कुछ लोगों का जुन्द हमारी तरफ आ रहे है यह तो किसी गाउं के लोग लगते हैं यह तो टाकू है जिलो भागो इनको क्या हुआ रुको बेवतलो साथ मुझे मत मारो हम अपने घरों को खुला चोड़ कर आये हैं सब सामान वही पे हैं जो चाहिए जाकर लूट लो मुझे मत मारो हम लुटेरे नहीं हैं देखिए मेरे पास कुछ नहीं है जाओ हमारा गाउं लूट लो जाओ कौन लूट रहा है तुम्हें खुंखाट डाकू रंदीर से हो आप उसी के आदमी होना अना नहीं नहीं हम डाकू नहीं हैं डरों मत हम तुम्हें इन डाकूं से बचाएंगे वो बागर काउपे हमला बोलने वाला है घबराओ मत बिनोट सिंजे ये पंजाब में जालिमों के खिलाफ हमारा पहला कदम और बागर में डाकू रंदीर से हो का आखरी बेजा बंदा गूरू ने तब स्वीत आगी है लोगों के मनों में जैसे आशा नहीं जागी है उस्ताद गाओं खाली है जाओ घरों को लुटो और जिस घर से कुछ नहीं मिलता उसे आख लगा दो रंदीर से आओ तू कौन तेहरे में इतनी हिम्मत कहां से आई मेरे आने की खबर सुन परिंदे भी घौंसला छोड़ जाते हैं अब तो मेरे आने की खबर सुन उजड़े गाओं भी बस जाए जिसके उपर मुखलो का हाथ हो उस रंदीशियों के साथ टकर हुआ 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 तेरी इतनी जुरत रंदीशियों को रोकने वाला कौन है तू मजलूमों के वो दोस्त हैं नेकी उनकी पहचान है उस गुरू का अशिरवाद लेकर निकला पंदा सिंग बहादूर मेरा नाम है हुआ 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 तेरी हुआ हुआ कर देरा ब़ुुछ झाल सेंग कभी नियत्थे परवाब नहीं कर दे, यह ले! हम आपके बहुत शुकर गुजार हैं, जो आपने हमें डाकों से मुक्ती दिलाई इतने खुश्मत हो, असली डाकों अभी मरा नहीं, असली डाकों मुगल हैं, अगर सच्ची आजादी चाहते हो, तो आप सब को अपने लिए लड़ना पड़ेगा आया है मसीह, आया है, लोगों को दर्द बंड़ाया है ये गुरू जाता जाता पता ने कौन सी मसीबत हमारे गले डाल गए जीतेगा दिलों को प्यार से ये बंधर्म डिलों में धंड़ेगा भूसदा साब, रास्ते में आरा हमारा खजाना बंड़ा सिंग ने लूक लिया है बंड़ा सिंग ने जलम सहते हुए कई कस्बों और तहसीलों को आजाद करा दिया बस इसका ही इंतजार था उसकी शौरेगाथा की गूंज ने वजीर खान के सिंगहासन की नीम हिला दी क्यों आली सिंग माली सिंग सिखों का हिक और गुरू पैदा हो गया दिल्ली के आसपास पंजाब के छोटे मोटे कस्मों को जीत कर वो क्या समझता है सरहन पे हाठ डालेगा ये सभी सिखों को हमारे सरहन में ही आकर क्यों मरना होता है अब तुम ऐसा करो उस तक पैगाम पहुचाओ कहो कि सुबा इस सरहन से टकर लेके दिखाए देखना फिर उस बंदे का बहादूर्पन कैसे निकलता है तुमारे गुरू को तो मैंने दक्षिन की तरफ भेजा वो वहाँ खतम हो गया इस गुरू के बंदे की हडियां का तो मैं सुर्मा बना कर सरहन के लोगों की आँखों में डालूँगा बस यहीं पर चुप हो जा वजीर खान हम अपने गुरू जी की और उनके भेजे हुए जथेदार की और बेज़ती परदास नहीं करेंगे इतनी हिम्मत हाँ याद करो इसी कचहरी में खड़े होकर छोटे सा अबजाद्या ने क्या कहा था जब जनाब ने पूछा था अगर तुम्हें आजाद कर दिया जाए तो तुम क्या करोगे मैं इनसे ये तो बुछलू कि ये आजाद होकर क्या करेंगे वही करेंगे जो हमारे गुरू पिता कर रहे हैं और जो सिंगू की आने वाली नसले करेंगी आखरी सांस तक जुल्म और बे इंसाफी के खिलाफ लड़ेंगे वो कैसे हम अपने गुरू पिता के सिंगों को फिर से कठा कर फॉस्ट त्यार करेंगे वही सब हो रहा है उनको तो शहीद कर दिया पर उनके कहे बोल तो अटाले ना गुरू के सिंग फिर से कठे हो गए है और जल्दी बंदा सिंग बहादूर के दाय हाथ का अंगुठा तेरा गला दबा देगा खामोश गुस्ताको इन दोनों को कोठरी में बंद करो और इनके लिए भयानक मौत का इंतजाम किया जाए भयानक मौत तो तेरी पंजाब में पहुंच चुकी है वजीर खान अब तू उसके हाथों बच नहीं सकता बंदा बहादर कल कैथल से कुछ लोग मिलने के लिए खासा जी जो सिंग हमने पंजाब चिठियां देकर भेजे थे वो कुछ खबर संदेशा लेकर आए हैं हाँ भेजों ने सिंग जी मैं समाने जाकर आया हूं जी समाना को अगर बाहर से देखें तो बहुत खुबसूरत लगता है मगर अंदर जाएं तो हालात कुछ और ही है मेरा करजा चुकाए बगार समाने से भागने की कोशिश पुछते हो गई पर आपका करजा नहीं उत्रा हम तक गया आपका करजा उतार उतार कर मेरे मंचे पर रह्म करो मुझे मुझे मुक्त कर दो दे दो इसको मुक्ती जान से मार कर उल्टा टांग दो ये समाना है समाना यहां से कोई भी मेरा करजा चुकाए बगार जा नहीं सकता क्या करजा था उस गरीब पर करजा तो कुछ है ही नहीं पहले तो उस गरीब से काम करवाते हैं पिर उसके उसे शर्फ एक वक्ट की रोटी देते हैं फिर जब वो भूखा मरता रोटी के लिए और पैसे मांगता है तो उनको उनके ही हक के पैसे करजे के रूप में दिये जाते हैं ताकि वो सारी उमर उनके नीचे दबे रहें ये लोग पुष्टों अंदर पुष्टों कर्जे की चक्की में पिस्ते चले आ रहे हैं अगर किसी के मरे अपनों को उनके धरम उनसार बिदाई न मिले तो सोचिए क्या हालत होती होगी वही हालात सडोरा के लोगों के है कब तक ये जुलम होता रहेगा कब तक हम अपने मरों को दफनाते रहेगे फोसदर साथ मुझे मेरे पिताजी कांतिन संसकार करने दू तेरी इतनी जुरत जो तुने सडोरा का कानून तोड़ा इसकी और इसके बाप की लाश को यहीं दफन कर दो जो कपूरी में मैं देखकर आया हूँ उसको बताते हुए मेरा सर शरम से चुक चाता है ऐसा क्या होता है बहाँ दोली किसी भी जाती या किसी भी धरम की हो कपोरी में उसका रास्ता कादरोल दिन की हवेली से होते हुए चाना तै है कादरोल दिन की हवानियत के डर से कपोरी के लोगों को इस रसं की चैसे आदसी होकी हो बाकि कैथल भिवानी पंजाब तो नर्ग की बटी में दर्खो के रहे गया है मादोदास वो कौन सा ऐसा मंत्र है जो सरयाम हो रहे अत्याचार की तरफ तुम्हारा ध्यान नहीं जाने देता मेरी मानों एक बार फिर से सफर शुरू करो रास्ते में तुम्हें गरीब मेहनतकश रोते हुए किसान मिलेंगे उनके आंसूर पोचना उनकी मुस्कुराहट के पीछे बैठा परमात्मा तुम्हारा इंतजार कर रहा है हम अपने बंदों के साथ इस समय यहां है हमारा मकसद सरहंद है पर सरहंद पहुचने के लिए हमें सबसे पहले समाने तक कासफर तै करना होगा समाने की फौद के गिंती तो काफी है हाँ उमीद है हमारी भीजी चिठीयों के जरीए तब तक हमारे साथ हजारों लोग जुड़ चुके होंगे और समाने तक पहुचने का खर्चा कैथल और सोनी पत के अमीरों चौधरी और फौजदारों ने अपना और गरीबों से लूटा हुआ पैसा सरकारी खजाने में रखा हुआ है मेरी नजर उस पर है आप जी पांच ब्यारों की क्या राह है हला हो लो बंदा सिंग ने फिर सोनी पत और कैथल के खजाने पर अपनी मुबड लगाई बैरागी सिंग और भाई फदे सिंग भी अपना जथा लेकर बंदा सिंग के साथ हामिल है मैं तो सिखों को किसी चर्चा के लायक ही नहीं समझता और तुमने सिखों के हमले की अफवाह सुनकर समाने के सभी अमीरों को इकठा कर लिया बंदा सिंग की ताकर दिन बढ़ने लगी अब उसने अपना रुख समाने की तरफ कर दिया बंदा सिंग ने समाने पर हमला बोल दिया जब सिंगों के जैकारे, हाम किसानों ने सुने, तो उनके होच्छे और भी बुलंद हो गए अथ्यारों की जगहे, जिसके हाथ जो भी आया, वो लेकर अमीरों के पीछे पढ़ गया और हला बोल दिया देखते, देखते, समाना तबाह हो गया बंदा सिंग, हीरे, जो हारत, जो चाहिए ले लो, मुझे छोड़ दो, मुक्ती देदो मुझे देदो इसको मुक्ती, और चोराहे पर ले जाकर उल्टा टांग दो चोटे सहाब दादों को दिवार में चिनने वाले दो जल्ला, शाशल बेग और पाशल बेग दी समाने की रहने वाले थे बंदा आ गया बंदा आ गया हमें माफ कर दो, ये सब कुछ वजीर खाने किया था, हमारा कोई कसूर नहीं नहीं, तुम्हारा गुना भी उस दरिंदे से कम नहीं था, सिर्फ तुमने ही आगी, सारे सरहंद ने ना कर दी थी अपनी आजादी के लिए तुमने मासूम बच्चों को जिन्दा दीवार में चिन कर दम घोट कर मारना चुना मैं बताता हूं तुमको तुम सारव्ट नसे कैसे हो तुमनenda एहथ ए rhण इतनी बर्भादी, इतना खुन खराबा, ये सब कुछ मेरे कारण हुआ, ये सब करने के लिए तो आपने मुझे पंचाद नहीं भेजा था, सच्छे पात्षा, आज कहीं फिर मेरे हातों हिरनी के बच्चों का खुन तो नहीं हो गया, नहीं बंदे, तुमने कुछ नहीं किया, गुरू साहब ने कहा, अंतर्यामी पात्षा, मेरे दिल की हालत आपके सिवाय और कौन जान सकता है, मुझे बख्ष दो, गुरू साहब ने समझाया, ये तो जालिम लोगों की सताई हुई जनता की गुस्से का ज्वला मुखी पुटा है, जिसके लावे में वो खुद भी बह गये हैं, पर गुरू जी, हमें लोगों को थोड़ा और समझाना चाहिए था, रोकना चाहिए था, गुरू साहब ने कहा, इस नफरत के तुफान के आगे अगर तुम खड़े होते, तो इस तुफान ने तुम्हें भी साथ उड़ा कर ले जाना था, तुम्हारे जैसी गलती हर इनसान करता है, जब वो ये सुचता है, कि यहां जो कुछ भी उसके साथ होता है, उसका कारण भी वो खुद है, जबकि यहां जो कुछ भी होता है, निरंगकार के हुक्म से होता है, बंदा ने अमीरों द्वारा गरीबों से की गई लूट को वापस गरीबों में बांट लिया, ऐसा हार, ऐसा हार तो मेरे दादी के पास था, हां, ये, ये तो वही है, हां, हां, ये तो वही है, ये देखो काके के बापो, बंदा सिंग की रह्मतों ने आपके बच्चे को घर्जे से मुब्ध करवा दिया, आप किसानों के पास कितने-कितनी जमीन है, दो बीगे, चार बीगे, मैं पांची विके, ये दो विके, चार विके जमीन हमारी नहीं है जी, हम तो जोते हैं आज के बाद वो जमीन आपकी है यह सच, यह सच बोल रहें, यह ही क्या हो गया भाई फटे सिंग जी, मालिक वो जो जमीन को जोतता है अब से आप समाने के फौजदार हो जो जो जितनी जमीन जोता है उस जमीन को उसके नाम कर दो आज के बाद जमीनदारी खत्म हुजूर, हुजूर, समाना, तबाह हो गया खाण साब खबर मि़ी है कि भारी तादाद में लोग माचे मालवे के इलाके से इकठे होकर बंदा बहादर के जथे में शामिल होने जा रहे हैं नहीं, मैं ये नहीं होने दूँगा सरंद के इस तरफ से सिंगों का जथा तो क्या उनका कोई बच्चा भी नहीं जा पाएगा जो बंदे का नाम ले उसकी जुबान कींच लो जो कदम उसकी तरफ बढ़े उन कदमों के टुक्डे कर दो हुक्म की तामील हो बंदा सिंग वजीर खान की हर चाल से वाकिव था उसने फिर अपना रुख सत्रुड की तरफ किया जहां माजे और दुआबे के सिंगों को नवाब मलेर कोटा ने रोका हुआ था बंदा सिंग का विजीरत सत्रुड तक थमा नहीं उसने गुरम, केसर, शाबाद और मुस्तवाबाद पर भी जबरदस्ट जीत खासिबी लोगी फिर कपूरी की इंच इंच बजा दी उस्से में भरे लोग कपूरी के अयाश फौजदार कादर उल्दिन की लाश पर धूगते और पत्थर मारते ही बंदा सिंग ने फिर संडौरा पे चड़ाई की संडौरा के फौदार उस्मान खान ने फीर बुग्दू शा को सिर्फ इसलिए मार दिया था क्योंकि उसने भंगानी के युद्ध में गुरू गोबिन सिंग जी की मदद की थी उस्मान खान मारा गया संडौरा आजाद हो गया लोगों ने अपने प्यारों की देह कबरों से निकाल उनका दाहस अंसकार कर दशमेश पिता का शुक्रिया अदा किया वजीर खां के दिन तो अब गिंती कही रह गए हैं अब तो उस बिचारेने गिंती भी शुरू करती होगी हम तो आपे और माजे के सिंगों को तो बदले के उस दिन का इंतजार है जब हमारे हाथ में नंगी तलवारे होंगी और सामने वजीर खां का सर साहिब जादों की शहीदी का बद्दा लेकर हमको चैन मिलेगा मलेहर कोटले के नवाव को अच्छा सबक सिखाया साथियो मैं आपके जजबात की कदर करता हूँ लेकिन मैं एक बात साफ तोर पर बता देना चाहता हूँ कि मेरे गुरु साहिब ने मुझे अपने साहिबजादों की शहादत का बदला लेने के लिए नहीं भेजा हमारे गुरु साहिब इरशा, द्वेश, वैर, भेद, भाव से उपर थे उन्होंने बदले की भावना से कभी कोई काम नहीं किया नयाएकी लड़ाई में उन्होंने अपने पिता गुरुतेग बहादर के गातल औरंगजेब के बेटे बहादुर शाह का साथ दिया और ना ही उनकी लड़ाई किसी धर्म के खिलाफ है आप सब में भी हर मजहब के सिपाही है उन्होंने मुझे पंजाब को मगलो के अत्याचारों से मुक्त करके खुशाल पंजाब बनाने के लिए भीजा है हमारे मकसद की रहा में हमें कोई भी अत्याचारी मिलेगा हम उसको सजा देंगे चाहे वो वजीर खान हो या कोई और मैं जानता हूँ वजीर खान इनसान नहीं दरिंदा है इस दरिंदे के लिए हमारे पंजाब में कोई जगे नहीं सजा उसको जरूर मिलेगी कैसे भूल जाऊं उस ठंडे बुर्ज को बेगम यहां खड़े होकर उदर क्या देखती रहती हो फिकर ना करो जो सडोरा में हुआ मलेर कोटला के नवाब के साथ सतलुच पे हुआ उस तरह का कुछ भी सरहन में नहीं होगा जीत हमारी होगी मुगलों के सैकडो सालों के इतिहास में इतनी बड़ी जंग ना किसी मुगल ने हरी है और ना मैं हरूँगा और वो बंदा सिंग, उसको तो मैं ऐसी मौत दूँगा, जिसे देख, मौत भी मुझसे खौफ खाईगी बुर्ज से आते, सूने पन के ठंडे अंधेरे को क्यों नहीं समझते गुरू सहब का अशिरवाद ले हम नंधेर से 31 निकले थे उन्ही की महर से आज किंती हजारों में हैं, मौसन खुलते ही सरहन पर हमला करेंगे तब तक हम इने युद्ध कला के हरक शेत्र में माहिर कर देंगे माओं ने बेटे, बेहनों ने भाई और सुहागनों ने सुहाग हस हस कर युद्ध के लिए भेजे होंगे कलगियाँ वाले पादशा तेरे बंदे में इन बंदों के विश्वास को मैं कभी ठेस नहीं पहुँचने दूँगा मैं तो मर कर भी इनकी कुर्बानी का मुल्य नहीं चुका सकता उल्टे हो और जमाने आए ता मैं पेद सजन दे पाए कालगड नुमारने लगे तेचिडियाँ जर्रे ताए वाह बंदे ने आम लोगों में जोश भरकर बंदों की ऐसी वाला बनाई है कि आज उसके एक किशारे पर लोग जान निचावर करने के लिए तयार हो जाते हैं आपने बिल्कुल सही फरमाया बाबा बुलेशा जी जैसे आपकी कलम लोगों को पाखंडियों से तोड़ती है वैसे ही बंदा सिंग की सोच जालिमों के खिलाफ आम लोगों को एक दूसरे से जोड़ती है भूके प्यासे गरीब लोगों की पीड़ा को तो एक नेक दिल इनसान ही अपने अंदर महसूस कर सकता है मैं तो कुछ कहते रुख के साइं जी कहूंगा मुआई बात ना रहती है अब रब की रजा में ना रहने वाले जालों का बुरा वक्त आ गया है मुआई बात न रेंदिये मुआई बात न रेंदिये चूठाखा ते कुझ बचदाए सच अखिया पामबड मचदाए जीदो हाँ गलातों जचदाए जच जच के जीवा कैंदिये मुआई बात न रेंदिये तेरा भतीजा क्या खबर लेकर आया है अरे केता मल बता हूँ हुजूर मैं बंदा सिंग की वाज में गुल मिल गया हूँ बंदा सिंग जंग के लिए बहुत तैयारी कर रहा है हुजूर जितनी मर्जी तैयारी कर ले दिल्ली के तक्त पे बाच्छा बदलते हैं पर सरहन के तक्त पर वजीर खान था है और हमेशा रहेगा हान साहिब आपने जंग जीतने के बाद बंदा सिंग की सजा के बारे में कुछ सोचा है मैं उसके 40 टुकडे करूँगा सर को सरहन के किले पर टांग कर लोगों के लिए नुमाईश लगवाऊँगा पर उस सर का खास क्या रखना हजूर ये अपने नौमे गुरू का चांदरी चौंक से सर उठा कर ले गेते ये सरहन है दिल्ली नहीं कित चोर बने कित खाजी हो कित मिंबर ते बहवाजी हो कित ते बहादिर गाजी हो आप अपना कट कि चड़ाईदा चेड़ाईदा कहो किस थी कहो किस थी आप चुपाईदा कहो किस थी चन्लू का मैदान चपड़ चिड़ी है उस दिन बनूर, मनी माजरा और खैर के किलों से वजीर खान का कोई भी जरूरी सामान उस तक ना पहुंचे बन्दा सिंग, तलवारे देख, तोपे देख, देख, मेरी फौज की तादाद देख सुभान अल्ला, सुभान अल्ला, मैं उन सिंगों की वाज के चितरे हवा में उड़ते देख रहा हूँ दुश्मन के चक्के छुडाने के लिए ये तोपे ही काफी हैं, कुछ तो वहीं खत्म हो जाएंगे, बाकी डर के मारे मैदान छोड़कर भाग जाएंगे, खेल, खत्म 15,000 पैदल और 12,000 घुर्षवर जिपाही, दर्जनो हाती, तीर अंदास, घुंखार 5,000 गाजी और बहुत सारी तोपें, खबर पक्की है हमारे स्वागत के लिए अच्छी तैयारी की है वजीर खान ने बंदा सिंग जी, हम तोपों का मकाबला कैसे करेंगी? बस, तोपों की मार का पता चल जाए के कहां से कहां तक है बंदा सिंग जी, गाउं के जो नौजवान हमारी फौज में शामिल होने आ रहे थे वजीर खान ने उनको मरवा कर उनी के गाउं के चुराहों पर लटकवा दिया ताके और लोग हमारे साथ जुड़ने की हिम्मत न कर सके हम, तुझे ये खबर कहां से मिली है? मुझे ये खबर अपने साथ ने जुड़े सिपाहियों के खेमे से मिली है मुझे बता, वजीर खान की फैलाई इस दहशत के बारे में सुनकर तुझे कैसा लगा? जी, मेरा तो खुण खुल रहा है पर सिंग जी, मैं अपने साथ जुड़े ने लोगों की बात कर रहा हूँ घबराऊ मत, वजीर खान की फैलाई ये दहशत हमारे सिंगों के खुण को उबाला देगी बस, इस खुण को थंडा मत होने देना जंग से ठीक पहले जालिमों ने ऐसी हरकत डर भेलाने के लिए की है गुरु साहिब, सरहन पर फतह हासिल करने के लिए क्या ये उचित समय है? खालसा जी, सोची सोचना हो वई, जे सोची लखवार आप तो गुरु पिता जी को अपना सैनापती मानते हो फिर भी सोच में पढ़ गए खालसा जी, हमले का उचित समय तब है, जब आप तयार हो और जब आप तयार हो, हर सिंग तयार है कौर से सोचो खालसा जी, ये कायराना हरकत उसकी घबराहट है अंदर से वो आपसे तर गया है सिंग जी, आगे बढ़ो हाँ, हम आपके साथ हैं चाहत जी, सरहन चे अथा इक आड़े खालसा जी, सरहन से एक आड़े और एक अषरत आपको मिलने आ हैं वो पहले भी दो-तीन बार आचुके हैं कहते हैं जंग शुरू होने से पहले आपसे मिलना ज़रूरी है हाँ जी, बताओ जी मैं नूरा हूँ गुरू साब जी के कहने पे मैं सरहंद गया था हाँ, भाई देया सिंग ने तुम्हारे बारे में बताया था ये मेरी बेहन रजिया, जिसने छोटे साहबजादों की दिवार में होती शहिदी अपनी आँखों से देखी है मैं आपके लिए कुछ लेकर आई हूँ ये है उस दिवार की इट पहत साल से मैंने अपने पास संभाल कर रखी थी ये आपके लिए है जंग में अपने साथ रखियेगा मेरा विश्वास है आप वजीर खान को वो सजा दे सकेंगे जिसका वो हक्तार है हम आपके साथ हैं बस बैंजी रोना नहीं गुरू साहब का लाख लाख शुकर है उन्होंने आपको मेरे पास भेजा आज मैं आपके मुझे सुनना चाहता हूं के उस दिन और उससे पहले सरहन में क्या क्या हुआ था ए सच्चे बाद्शा आपने तो मुझे पंजाब आजाद कराने भेजा किसी से बदला लेने के लिए नहीं लेकिन जंग में जाने से पहले जो हैवानियत की आखों देखी कहानी इस बहन से सुनी है उसको सुनकर बस मैं यही अर्ज करूंगा कि जस वक्त वजीर खान मेरे सामने हो उस वक्ता आप मुझे माफ कर देना माफ कर देना बंदा सेंग यह कोई सडोरा या समाना नहीं यह सरहंद है सरहंद वजीर खान का सरहंद वजीर खान ना ही मैं तरा कोई फॉजदार हूँ ना ही कोई पहाडी राजा सिंग हो सिंग, गुरू का सिंग ओए सिंगा, क्यूं मौत को दावत देता है अपने सिपाईयों के साथ आकर मेरे सामने हत्यार डाल दे उन दो मासूम बच्चों का सर नहीं जुगा सका और तू गुरू के इन सिंगों को खुलाम बनाने के सब में देख रहा है ओए घुटने टेक दे, मैं तम सब की जान बख्च दूँगा तू घुटने टेकने के बारे में सोचना भी मत सालिम मैं तेरी जान नहीं बख्चूंगा तेरी ये मुठी बर फाज, शाम तक मेरे कब्जे में होगी तू आगे तो बढ़, इधर मेरी तोपों को देख ओए इधर मेरे सिंगों को देख, एक एक आग का गोला है बंदा सिंग, आखरी मौका है तेरे पास वजीर खान, आखरी खौहिश है तो बता तू कल का उगता सूरज नहीं देखेगा सूरज तो आज तेरे मरने के बाद ही डूबेगा दुनिया की सबसे अवल कौम के सुर्माओं दुश्मन पे ऐसा हमला करो कि हमारे खौफ से इनकी आने वाली पुष्टे कोख में ही खत्म हो जाएं खाल साजी, काल बनकर तूट पड़ो इन दुश्मनों पर तुम फौज, अकाल की हो हम सिंग करज कर आज सरहंद में हुए पापों का इनसाफ करेंगे कर्व से भर उठेगा हमारी आने वाली पीड़ी का सीना जब वो आज का इतिहास पढ़ेंगे आज की जंग का सेरा पती कौन? तेह शिवा शुब करमन ते शुब करो न दरू अरसो जब एडरू न दरू निष्चाय कर अपनी निष्चाय कर अपनी निष्चाय कर अपनी शुब करो दो बोले सौ नहाल अजिवां है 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 ना सिखिये तूट पड़ा अब तुट पड़ा अगे पड़ा तो रुक जाओ इसके आगे तूपो की मार है तेजी से आगे बड़ो इससे पहले के दूसरी तूपो का हमला हो जाए इजला थो तूपेचला आएओ छो तूपेचला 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 जनाब भुरी खबर है चपटचीडी आने वाले हमारे बनूर खरण मनी माधरिया के किलों के हर रास्ते पर सिख दिवार बनकर खड़े हैं इसलिए कोई असला कोई मदद हम तक नहीं पहुंच पाएगी मदद की जरूरत तो अब उस बंदे को पड़ेगी उसकी फाउज में शामिल मेरे लोग अब बाजी पलड़ देंगे सुचानंद मुदर हावी हो गए है सभी जान बचाकर भागो ये क्या कहने है अब केल खत्र हुआ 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 है बंदा सिंग जी मुगलों की तोपे भारी पड़ रही है हमारे नए जुड़े सिपाही मैदान छोड़कर भाग रहे हैं सेंग जे बाकी बची फोजों को कहो खंडा खड़काने का वक्त आ गया है चलो अचन्ग के मैदान में सिंग्ये जो है है गुरू के लिए यसी इसी तली पे सजाने हैं माय माय माले को थूमे का सफाह अंलाओ बंदा आगे? बंदा आगे? जीति नगारा गड़केगा बंदा आगे? बंदा आगे? यह ले, बहुत बड़ी गनती की है तुने निहत्य को तलवार देकर, मैं होता तो तुझे चीर के नख देता आ पर, निहत्य पे करवाल, आ, कर मंदे कम्मी नान का जब कद मंदा होए देखा, मजलूम परत्याचार करने वाला, हर कोई एक दिन ऐसे ही धूल चाट रहा होगा अब तु यह सोच रहा है न, कि मैंने तुझे चान से क्यों नहीं मारा इधर देख, यह उस दीवार की इंट है, जिस दीवार में खड़े करके तुने मेरे गुरू के बच्चे शहीद किये थे यह इध पाँच साल पुरानी है, बाबा फदे सिंग की उमर भी उस वक्त पाँच साल की थी इस इध से मैं नौ जगह से तेरे शरीर को खोलूँगा क्योंकि बाबा सुरावर सिंग की उमर उस वक्त नौ साल की थी अपनी करनी का फल वगतने के लिए क्यार होजा का टू वजीर खान इस वते सिंग से भी आज तू हारेगा मुग्लादा कता परट गया मुधेदा घंटा खट गया मुधेदा करट गया अभी सालिम मरा रहा है इसकी परचाई यह थी सिंदा है सरहंद चलाओ काथी साहर काजी साहब काजी साहब काजी साहब कमाजा खोजिए सुच्चानंद, क्या ख़बर है? हम लडाई हार गए है मजीर खान बारा गया पार बच्चों को लेके दिल्ली भागो यह तो सुच्चानंद है तो सुच्चानंद, कहां भागेगा तु तेरी मौत तैय है, सुच्चानंद, सुच्चानंद जो सुच्चानंद सजा मंजूर नो है तना गूदा ःतना कभूल नहें। मुझे माफ कर दिजे बंदा सिंग जी मुझसे बहुत बड़ी भूल हो गई है याद कर इसी जगे पर खड़े होकर तूने मेरे गुरू साहिब के बारे में क्या कहा था सुना आपने सुना आपने सांप के बच्चे सांप भी होते हैं ये लिजिए इसी जबान से कहा था ना काट दीजिए इसे मुझे मारिये मार और अब याद कर तुझे बाबा जुरावर सिंग ने क्या जवाब दिया था सुच्चा नंद जुबान को लगाम दे मजलूमा देओ दोस्त ने ने की उनकी पहचान है सीष जुका कर आदर कर गुरू गोबिन सिंग उनका नाम है लीजिए मैंने अपना सीष जुका दिया जुका दिया अपना सीष गुरू साब को जुका दिया आपके साथ में भी जुका दिया ये सीष साब इसी तरह जुका रहेगा सर उपर कर पाखंदी अपनी सुबान से बोल कर बता फिर बाबा फटे सिंग ने तुझे क्या कहा था शुकर कर हम तुम्हारे कैदी है नहीं तो कसम गुरु पिता की अब तक तुम्हारा सर कंदों से गिर चुका होना था आप कर दीजिये मुझे मुझे ठंडे बोर्ज में उम्र भर के लिए कैद कर दीजिये बस मारे मत तुशुक्रिया आदा कर बाबा फटे सिंग का जिन्होंने तेरी मौद का आसान सा फर्मान उसी दिन चारी कर दिया था उन मासूमों का कहा तो मुझे पूरा करना ही पड़ेगा मा... म... माफी... माफी... पादा सिंग जी, हमने वजीर खान की बैगम और बच्चों को अपनी हिरासत में ले लिये यहां जाना चाहते हैं, इन्हें उसी जगे पर हिफाज़त और इज़त के साथ छोड़का गुरु साहब की मेहरें उस वजीर खान के बच्चों को रिहा कर दिया, जिसने गुरु साहब के बच्चों को दिवार में चिनवाया था दादी एसा डेले क्यों होरे निडाले तेरी सिखिया ते उतरे तेरे लाले कर के सिरादी पिटा रभी ते आन करिये दाद पिता दाना रोशन जाहान करिये फिला आग आएदा दिये जुदाईदा असाज मुड के ओडा नहीं तेन्नु दसी एकी वेकी होडाए तेरी अक्खियानु असी रूलोडा नहीं दादी एसा डेले क्यों होरे ने डाले तेरी सिखिया ते उतरे तेरे लाले करके सिरादी पिटा रभी तेयान करिये दादी पिता दाना रोशन जाहान करिये रोशन जाहान करिये जाहान करिये चाला जाला जाला जाँ कि अधिए भर्वाओन प्रवाओन दुटत गुरु साहिब, मैं जानता हूँ, आज की इस जंग के सिनापती आप खुद थे, और ये जीत भी आपकी है बन्दा सिंग बहादुर ने ना केवल पहला खालसा राजसा पे तिया, बल्कि अपने गुरुओं के नाम के सिक्के भी चला है जिन पे गुरुओं को शदाजली अंकित थी, उन सिक्कों को नानक शाही यानी गुरु नानक जी की मोच्छा पे अंकित था, सबके दाता सत्गुरु नानक जी की असीम किरपा से और शेहन्शाओं के शेहन्शा, सच्चे पात्षा, गुरु गुबिन सिंग जी की तेग की फते से ये सिक्के, आध्यात्मिक और संसारिक दोनों जगत के लिए जारी हुए है बंदा ने लोगड किरे को अपनी सैन्य शक्ती का मुक्ष केंदर बनाया और जिन पहाड़ी राजाओं ने गुरु साहब को अननपुर के युद्ध में धोका दिया था, उनके राज्यों पर कब्जा कर लिया बंदा का राज पंजाब में लहोर के बाहरी हिस्से से लेकर दिल्ली के करीब सौनी पर तक पहला हुआ था भाई फते सिंग जिन्होंने वजीर खान का सरकलम किया, वो समाना पे हुए हमले से पहले अपना जथा ले बंदा सिंग से आमिले थे वो जिस गाओं के रहने वाले थे, उसे आज गाओं चक फते सिंग वाला के नाम से जाना जाता है उनके पूरवज सिखों के चोथे गुरूजी से खरीब से जुड़े हुए थे फते सिंग की बार्मी पीड़ी आज भी उसी गाओं में रहती है बंदा सिंग का विवाह चंबा के राजा उदे सिंग की पुत्री सुशील कौर से हुआ था जिन्होंने पुत्र अजे को जनम दिया दूसरा विवाह साहिब कौरजी से हुआ जो गुर्दास नंगल से बंदा सिंग की गिरफतारी के वक्त उनके साथ नहीं जा सकी क्योंकि वो उस वक्त गरववती थी बाद में उन्होंने पुत्र को जनम दिया जिनकी नौवी पीडी आज कट्रा से 18 किलो मेटर दूर रियासी गाओं में और रोह तक में रहती है मुगल लोग और किला जीतने के बाद भूखे बेडियों की तरह बंदा सिंग को खोज रहे थे तब उसने रोपर जलंदर राजमार्क पर रायल माजरा गाओं की गुफाओं में शरण ली थी पूल भुलईयां जैसी ये इतिहासी गुफाएं पहाड के एक सिरे से दूसरे सिरे तक पहली थी इनकी उचाई सिर्फ एक गोड़े के गुजरने लाइक थी इसलिए छिपने का उत्तम स्थान थी ये गुफाएं आज भी मौजूद हैं संख्या पहले से कम है बादशा फारुक शियार के हुक्म पर मुगलों ने बंदा सिंग को गिरफतार करने के लिए गुरदास नंगल को आठ महीने तक घरे रखा बंदा सिंग ने फिर पतनी सुशील को बेटे अजे और दोसों से भी ज़्यादा सिखों के साथ आत्म समर्पन कर दिया परिवार के साथ बच निकलने का मौका होने के बावजूद उसने अपने गुरू की इस सीख पर डटे रहना चुना कि मरना उसका ही सफल माना जाता है जो दूसरों को हिम्मत से मरने का हुनर सिखा दे खौफ फैलाने के लिए बंदा सिंग के शरीप उनकी पतनी सुशील कोर के भाई ने कुछ टुकरों को इकठा कर उनका दाहसंसकार जम्मू में किया बंदा सिंग की अस्थियां आज भी रियासी में डेरा बाबा बंदा सिंग बहादूर के मठ में सुरक्षित हैं बंदा की उपलब्धियों ने सिखों की नई पीड़ी को आने वाले संगर्शों के लिए तैयार किया जिससे वो एहमद शाअबदाली जैसे हमलावरों को मूँ तोड़ जवाब दे पाए और महराजा रंजी सिंग भी विशाल सिख सामराजी खड़ा करने में काम्याब हुए बंदा की वीरगा था आज भी लोगों को नया इतिहास रचने को प्रेरित करती है जिस जगे पर बंदा सिंग बहादुर और उसके तीन साल के बेटे अजे को मुगलों ने शहीद किया उसे आज गुर्दवारा शहीदी अस्थान बाबा बंदा सिंग बहादुर के नाम से जाना जाता है ये स्थान कुतु मिनार से डेड़ किलोमीटर दूर महरोली नई दिली में स्थित है महराज़ के नांदेर में जिस जगे गुरु गोबिन सिंग जी का डेरा था उसे आज तख्त सचकंड श्री हुजूर अबचल नगर साहब के नाम से जाना जाता है ये स्थान सिख्खों के पाँच तक्तों में से एक है यहां महराजा रंजी सिंग के आदेश पर सन 1832 और 1837 के बीच एक गुर्दवारा बनाया गया गुरु गोबिन सिंग जी के वक्त प्रचलित प्राचीन प्रथा और रिवाज यहां आज भी बनस दूर जा दी है जमकार की लड़ाई के बाद गुरु गोबिन सिंग जी ने मुगल बादशा और अरंगजेब को एहमद नगर एक पत्र जफर नामा बेजा जिसमें उन्होंने बतौर इनसान उसकी कमियों बतौर शासक उसकी जियातियों और गुरु जी से उसकी उसकी लोगों की वादा खिलाफी पर दिखका रहा था और चितावनी देते हुए वो खालसा संकल्प याद दिलाया कि जब तक तक तुम्हारा शैतान राज खतम नहीं हो जाता हम चैन से नहीं बैठेंगे उनका जफर नामा पढ़ और अंगजेब विचलित हो गया वो गुरु साहब से मिलना चाहता था पर उससे पहले ही वो चल बसा चपड़ चड़ी के महायुद में बाबा बंदा सिंग बहादुर की वजीर खान पर हुई विजे की याद में उस जगे पर एक भव्य समारक बना गया है ये स्थान चंदीगर से कुछ मिल दूर है